हलो स्टूडेंट क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है सफलता के लिए अभ्यारती प्रतिभागी को यह जानना आना चाहिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल कुश्मांदा इस एस एस एकाडमी को और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं ताकि आपको हमारी सभी अपडेट्स मि वो है 7th January 2020 और क्लोजिंग डेट है अप्लिकेशन की 6th February 2020 और दस बज दस बजे के टाइम पर आपकी जो है रिक्रूट्मेंट की नोटिफिकेशन है अप्लिकेशन का टाइम है वो खतम हो जाएगा इंपोर्टेंट जो है यहां पर लिखा हुओ है प्लीज रीड ढूलिजिबल उसके लिए होते हैं अगर अब पिर भी अलिजिबल होते हैं तो उसके बाद आपको अपलाए करना चाहिए रही है तो मी भी आपको एक्षेज करनी पड़ सकती है और कुछ और बातें जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है पॉस्ट जो लिखी हुई है लेवल टू जी आर्सी और स्केल जो है 19,000 से लेकर 63,200 कोटा जो है 2 और distribution anywhere on western railway इसी तरीके से लेवल 1 जो है 18,000 से लेकर 56,900 कोटा 12 टू पोस्ट इच ओफ BCT, BRC, ADI, RTM, RJT and BBP division इसके बाद कुछ और information है जैसे कि आप देख सकते हैं educational qualifications जितनी आपको बताई जाएगी post के हिसाब से उस में आपकी 4 January 2020 तक latest उतनी होनी चाहिए complete हो जानी चाहिए उसके बाद कुछ और information है जैसे कि क्या-क्या eligibility है nationality के बार में details है यहां पर nationality की details है दल से की citizen of India subject of Nepal और subject of Bhutan और a refugee who came over India before 1st January 1962 a person of India origin who came migrated from Pakistan Bumrah Burma और कुछ detail है age limit जो है level 2 के लिए age limit 18 years 30 years है और level 1 के लिए age limit 18 years 33 है और कुछ जादा further details है यहां पर दी हुए हैं जैसे कि आप देख सेते हैं ensuring the correctness of particulars of application आपको application पूरी जो है आपको मिलेगी उसके बाद आपको application की जो है application fees submit करानी है उसकी last day जच है February 2020 है recruitment process जो है लिखा हुआ है recruitment process will be waste zone return and document verification एक तो return test आपको होगा और आपकी document verification होगी या पी document verified है और आप कितना जदा eligible है और आपकी कुछ preferences होंगी जैसे कि आपकी qualification अगर जदा है तो शयद आपको जदा preference मिलेगी इसी तरीके से यहां पर और details है examination fees जो है वो है 500 rupees for candidates except those mentioned in subparap below और 250 उनके लिए है जो SCST एक सर्विसमें person with disability women और minorities economically backward class से belong करते हैं that means कि general और non reserved categories के लिए 500 है और women और reserved categories के लिए 250 है इसके बाद कुछ और job की descriptive details हैं आपर आप देख सकते हैं और मैं इस पूरे notification को एक बर scroll down कर देता हूं ताकि आप सारी details देख सकें यह कुछ certificates हैं या कुछ performance हैं जो अगर आप जैसे certificate of disability अगर आप disability की relaxation चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो है यहां पर इन कुछ ज़रूरी papers को बनवाना होगा printed form में या फिर जो है written form में उसके बाद आपको पता लग गया कि किस तरीके से details हैं और main details मने आपको समझा दी I hope आपको अच्छा रहेगा अगर आप application भरेंगे तो और कोई problem नहीं आएगी अगर आपको कोई doubt होएगा किसी भी step में या फिर अगर आपको कोई problem होगी तो हमारी help line आपको screen पर provide करी जाएगी है वहाँ पर call करके हम से कोई भी help ले सकते हैं और अगर आप हमारी test series study material test series और हमारे classroom courses और हमारी further details के लिए आप हमारी website www.kushmanda.com पर जा सकते हैं thank you इस वीडियो को देखने के लिए I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को subscribe कर लेगे और notification bell को दुबाएंगे तो आपको सारे updates मिलते रहेंगे thank you इस वीडियो को देखने के लिए next वीडियो को साथ आपको बोजल मिलेंगे तब तक के लिए take care हमारी test series study material या special classroom course के लिए visit करें हमारी website kushmanda.com पर यह हमारे help line नंबरों पर भी call करके आप सार की detail पता कर सकते हैं so wait for our next video